C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा पाँच की पाठ्यपुस्तक हमारे Aas Paas का बाईसवां और आखिरी पाठ, Fir chala qafila, पृष्ठ 200 धनु का गाँव। धनु की यहाँ आज दशहरे का बड़ा त्योहार मनाया जाएगा। सब रिश्तेदार अपनी अपनी बैलगाड़ियों पर सामान लाद कर लाए हैं। धनु के बाबा परिवार में सबसे बड़े हैं, इसलिए सभी त्योहार उन्हीं के यहाँ मनाए जाते हैं। इस त्योहार पर मामी, आई यानी माँ और चाची मिलकर गुड़ और पूरन पोली बनाती हैं। पूरन पोली यानी चने की दाल की मीठी रोटियाँ, साथ में तीखी कढ़ी। दिन में गपशप चलती है, मगर शाम को माहौल कुछ बदल सा जाता है। सब औरतें और बूढ़े बच्चे सामान बांधने लगते हैं। आदमी लोग मुकादम के साथ मीटिंग के लिए बैठते हैं। मुकादम यानी कर्ज वसूल करने वाले। किस परिवार के ऊपर उसका कितना karza बाकी है, यह भी देखते हैं। फिर शुरू होती है आगे की बातें। मुकादम सभी गाँव वालों को अगले छह महीनों में कौन से इलाके में जाना है, यह भी बताता है। साथ ही देता है खर्चे के लिए कुछ पैसे। पृष्ठ 201। जब से धनु को याद है, तब से यही चलता आया है। बरसात के पहले से दशहरे तक गाँव के बड़े किसानों के खेतों में काम होता है। इन खेतों में धनु के परिवार जैसे ही कई परिवार काम करते हैं। इस कमाई से उनका इन महीनों का खर्चा चल जाता है, पर बाकी के कुछ महीने जब बरसात नहीं होती तब खेतों में भी काम नहीं होता। फिर उस समय गुजारा कैसे हो? इसलिए सब karza लेते हैं। इस कर्जे को चुकाने के लिए वे मुकादम के लिए काम करते हैं। यह मुकादम शक्कर के कारखाने का dalaal है। वह उन्हें गन्ने के खेतों में काम दिलवाता है। बताओ, क्या धनु के गाँव में सभी किसान अपनी ज़मीन पर काम करते थे? धनु के परिवार के पास अपने गाँव में कब काम होता था और कब नहीं? क्या तुम कुछ ऐसे परिवारों को जानते हो जो खेती से जुड़े हैं और जिन्हें काम करने के लिए कुछ महीने घर छोड़ना पड़ता है? पृष्ठ 202। सोचो और पता करो। अगर धनु के गाँव के लोग अपना गाँव छोड़कर काम के लिए न जाएँ तो वहाँ उन्हें कैसी परेशानियाँ हो सकती हैं?
धनु के गाँव में जब बारिश नहीं होती, तब खेती भी नहीं हो पाती। क्या बारिश के पानी के बिना भी खेती की जा सकती है? अब आगे कुछ महीने धनु, उसके आई, बापू, चाचा, उनके दो बड़े बच्चे, मामा मामी, उनकी दो लड़कियाँ और गाँव के 40-45 परिवार अपने घर से दूर रहेंगे। छह महीने धनु और उसके जैसे कई बच्चे स्कूल नहीं जा पाएँगे। धनु के घर में उसकी बूढ़ी दादी, एक चाची जो देख नहीं सकती और दो महीने की चचेरी बहन ही रह जाएँगे। इसी तरह गाँव के अन्य कई परिवारों में भी बूढ़े और बीमार लोग रह जाते हैं। धनु को अपनी दादी की बहुत याद आती है। वे उसे बहुत प्यार जो करती हैं। धनु हमेशा सोचता है कि उसके पीछे से दादी की देखभाल कौन करेगा, पर धनु क्या करे? सोचो, जब धनु का परिवार और गाँव के लोग काम के लिए दूसरी जगह जाते हैं, तब कुछ लोग गाँव में ही रह जाते हैं। ऐसा क्यों होता होगा? जब धनु और उसके जैसे कई बच्चे छह महीने तक गाँव छोड़कर चले जाते हैं, तब गाँव के स्कूल में क्या होता होगा? तुम्हारे घर के लोग जब काम के लिए घर से बाहर जाते हैं तो बुज़ुर्गों और बीमारों की देखभाल के लिए घर में क्या इंतज़ाम होता है? दशहरे के बाद परिवारों का यह qafila अब गन्ने के खेतों और शक्कर के कारखानों के पास झोपड़ियाँ बनाकर रहेगा। अपनी झोपड़ियाँ ये गन्ने के सूखे पत्तों और रस निकले गन्नों से बनाते हैं। सुबह के अंधेरे में उठकर घर के आदमी खेतों में गन्नों की कटाई करते हैं। बच्चे और औरतें गन्नों के गट्ठर बांधते हैं, फिर उन्हें शक्कर के कारखानों में ले जाते हैं। पृष्ठ 203 कई बार धनु भी उनके साथ जाता है। कारखानों के बाहर कभी-कभी दो तीन रातें बैलगाड़ियों पर गुजारनी पड़ती हैं। तब धनु अपने बैलों के साथ खेलता है, यहाँ वहाँ घूमता है। कारखाने पर अपने परिवार के हिस्से के गन्नों का वज़न करवाकर धनु के बापू रसीद लाते हैं। जब जब मुकादम मिलने आता है, तब उसे ये रसीदें दिखाकर कर्जे का हिसाब रखा जाता है। मुकादम अगले हफ़्ते के खर्चे के पैसे भी दे जाता है। तब धनु की आई और मामी बच्चों को लेकर पास के गाँव के बाज़ार से हफ़्ते भर का आटा तेल खरीदते हैं। बच्चों के लिए एक आध लड्डू, सेव चने भी ले लेती हैं। मामी धनु के लिए पेंसिल, रबड़ या कॉपी भी खरीदती हैं।
धनु मामी का लाडला जो है। पर छह महीने तो ये चीज़ें धनु के काम ही नहीं आ पाती। वह स्कूल जो नहीं जा पाता। मामी चाहती हैं वह पढ़े और बड़ा होकर कुछ बने। उसे इस परिवार के साथ भटकना ना पड़े। आजकल मामा मामी धनु के आई बापू से कहते हैं, अगली बार जब दशहरे पर हम लोग गाँव छोड़कर जाएँगे, तब धनु अपनी दादी और चाची के साथ रहेगा। वह गाँव के बाकी बच्चों की तरह स्कूल जाएगा, बीच में पढ़ाई नहीं छोड़ेगा, आगे पढ़ेगा और कुछ बनेगा। पृष्ठ दो सौ चार। सोचो और बताओ। मामी क्यों चाहती हैं कि धनु साल भर स्कूल जाए, पढ़े और कुछ बने? जब तुम लंबे समय के लिए स्कूल नहीं जा पाते तो क्या होता है? चर्चा करो और लिखो। धनु छह महीनों के लिए जहाँ गाँव वालों के साथ जाता है, क्या वहाँ पढ़ाई का इंतज़ाम किया जा सकता है? बताओ कैसे? ऐसे कुछ और भी काम हैं जिनके लिए लोगों को कई महीनों तक अपने घरों से दूर रहना पड़ता है। किताब से और उदाहरण ढूंढो और लिखो। अलग-अलग किसानों के जीवन में क्या समानताएँ हैं और क्या फ़र्क हैं? हम क्या समझे? तुमने कई पाठों में अलग-अलग तरह के किसानों के बारे में पढ़ा। अब एक तालिका बनाओ और उनके बारे में लिखो। तालिका में पाँच कॉलम बनाओ। पहले में लिखो किसान का नाम, दूसरे में उसकी खुद की खेती है, सही या गलत का निशान लगाओ। तीसरे कॉलम में वे क्या उगाते हैं, यह लिखो। फिर चौथे कॉलम में उन्हें क्या परेशानियाँ आईं, यह लिखो। और आखिरी कॉलम में कुछ और बताना चाहते हैं तो वह लिखो। इस तरह से पाँच कॉलम होंगे। किसान का नाम, दूसरा खुद की खेती सही या गलत, तीसरा क्या उगाते हैं, चौथा क्या परेशानियाँ आईं, पांचवा और कुछ, जैसे दामजी भाई उनके बारे में लिखो या हसमुख उसके बारे में लिखो। Fir chala qafila. अभी आप सुन रहे थे कक्षा पाँच की पाठ्य पुस्तक हमारे Aas Paas का बाईसवां और आखिरी पाठ। इसी के साथ यह पुस्तक भी यहाँ समाप्त होती है। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.